Hello kids, good morning, how are you all? I hope you all are fine. बच्चों हमने हमारी जो last हिंदी की क्लास थी उसमें मैंने आपको रिवीजन करवाया था शब्द बनाओ, flower से जिसमें मैंने आपको 2 वर्ण वाले, 3 वर्ण वाले और 4 वर्ण वाले शब्दों को बनाना सिखाया था Yes, today I am going to teach you same topic, शब्द बनाओ, पर वो मैं आपको एरो से शब्द बनाना सिखाऊंगी So please all if you take out your Hindi notebook, pencil and eraser Yes, first of all write down today's date, today's date is 11-2-2022 year, रिवीजन नंबर 5 शब्द बनाओ सबसे प्याले आपको इस तरह से एरो बनाना है, जिसमें हम 2 वर्ण वाले शब्दों को बनाना सिखेंगे तो यहां आपको थ से धनमस वाला थ लिखना हुआ, और फिर इदर first arrow पे न, second पे क, third पे र, fourth पे म, और fifth पे प लिखना है और हमको इन सब के पीछे थ को जोड़कर शब्द बनाना है, yes, first देखेंगे न, न के पीछे अगर थ लग जाएगा तो यह हो जाएगा, न, थ, क्या लिखेंगे, न, थ, next, क क के पीछे थ लगेगा तो, क, थ, क्या हो जाएगा, क, थ, थ, third number पे र के पीछे थ को लगाएगे तो, र, थ, रत, fourth, म के पीछे थ लगाएगे तो, म, थ, and the last है, प, प के पीछे थ को लगाएगे तो, प, थ, इस तरह से हमको दो वर्ण वाले शब्द बनाना सीखना है, first है न, थ, कत, third पे है रत, fourth पे है मत, और फिफ्ट पे है पत, तो इसमें किते वर्ण है, दो, next है हमारा तीन वर्णों वाले शब्दों को जोड़कर बनाना, इस तरह से एरो बनाना है, वहापे हम लिखेंगे र, फिर, first एरो पे अम, second एरो पे नग, third पे मत, fourth पे डग, और fifth पे लह, इसको हमको शब्द बनाकर लिखना है, सबसे first number पे लिखेंगे, अ, म, र, QUया हो जाएगा शब्द बेटा, अ, म, र, next न, ग, र, न, गर, क्या हो जाएगा, न, ग, र, थरड पे हैं, म, ट, र, मत, क्या हो जाएगा, म, ट, र, मत्र, फोर्थ पे है डगर डगर क्या हो जाएगा डगर डगर एंद लास्ट फिफ्ट पे है लहर लहर क्या हो जाएगा लहर ओके अमर नगर मटर डगर लहर इसमें कितने वर्ण है वान टू थ्री वर्ण और एक लास्ट है फोर्ड वर्णों वाला जिसमें हमको इस तरह से अगेन एरोल बनाना है इस पर हमको न वर्णों को इन सब की पीछे जोडना है फर्स्ट है देखो धड़कन तो हम लिखेंगी धड़कन धड़कन सेकंड पे है बटकन भटकन क्या हो जाएगा बटकन भटकन थर्ड नमबर पे है बरतन भरतन क्या हो जाएगा बरतन भरतन फोर्ड नमबर पे है अचकन अचकन क्या हो जाएगा अचकन अचकन तो इस तरह से आपको दो वर्ण वाले तीन वर्ण वाले और चार वर्ण वाले शब्दों को इस तरह से अपना रिवीजन करना है मैं आपको इसका फोटो भी क्लिक करके भेजूंगी ओके येस बबाई टेक कियर